हलो एंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल टाइम टू लर्न आज हम लोग पढ़ेंगे करेंट इलेक्टिशिटी इलेक्टिक करेंट के बेस्ट पे नुमेरिकल जो हमों लोग नेकल इलेक्टिक करेंट के डिपनेशन पढ़ा था आज उसी बेस्ट पे हम लोग नुमेरि बल्ब के फिलामेंट से होके पास कर रहा है 10 मिनिट के लिए 14 मिनिट, 10 मिनिट के लिए find the amount of electric charge that flow through a circuit, electric charge हमको निकालना है जो उस circuit के थ्रू 0.5 ampere का current 10 मिनिट के लिए पास कर रहा है, तो उसमें कितना charge पास कर रहा है, उस charge को calculate करना है, हमें दिया हुआ है I, I, जो है 0.5 ampere है, time है 10 मिनिट, कल हम लोग ने एक फर्मूला पढ़ा था, I is equal to q by t, q क्या है, q जो है वो charge है, और t जो है वो क्या है, time है, charge का unit था कुलम में, और time का जो unit था वो second में था, तो हम लोग को charge तो निकालना है, I, जो है वो current है, जिसका unit की सिज में था, ampere में था, I current है, इसका unit ampere में था, तो अब हम यहां से time जो था हमको second में था, 60 second, तो ऐसे ही 10 minute में कितना second होगा, 10 into 60 second, 600 second होगा, अब हम लोग I is equal to q by t यह पड़े है, t इधर divide में इधरा के multiply हो जाएगा, इसको हम लिखेंगे, I into t is equal to q, t इधर divide में है, इधरा के multiply हो गया, इसको लिखेंगे, I into t is equal to q, अब यहां पे हम देखेंगे, हमको q ही तो find out करना है, क्यों क्या है, वो charge है, q है जो charge है और हमको charge ही calculate करना है, आई भी दिया है, t भी दिया है, तो यहां पे हम लिखेंगे 0.5 into time 600 is equal to q, तो 0.5 को हम लोग क्या लिखेंगे, अगर जो change करेंगे decimal यहां से हटाएंगे, तो नीचे 10 आ जाएगा, into 600, 10 से 10 कट गया, is equal to q, तो q is equal to मेरे पास आ गया 5 into 60, यानि 300, q क्या है, चार्ज है, तो q का जो unit होगा, वो क्या चिस होगा, कोलम्ब होगा, तो 300, कोलम्ब यह हमारा इसका answer है, तो इस तरह से यह numerical solve हुआ, इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे electric circuit, electric circuit क्या होता है, a continuous and close path of an electric current, electric circuit से ही electric current पास करता है, तो electric circuit होता है, एक continuous और एक close path of an electric current is called an electric circuit, एक continuous मतलब कहीं भी break नहीं हो और close हो, कहीं भी तुटा हुआ नहीं हो, किसी electric current का continuous और close path ही क्या कहलाता है, electric circuit कहलाता है, अगर जो कोई भी circuit क्या है, कहीं से भी broken है, तुटा हुआ है, तो वो क्या होगा, उस circuit से current पास नहीं करेगा, उस circuit से current पास नहीं करेगा, जैसे example लेते हैं, कि एक हम लोग master board ले लेते हैं, जैसे घर में एक electric board लगा हुआ है, उस बोड में बहुत सारा switch है, switch क्या है एक तरह से key का काम करता है, जो circuit को open करने में और circuit को close करने में काम आता है, तो suppose that एक fan का हम लोग switch लेते हैं, fan initially क्या है, बंध है, switch को हम लोग fan initially बंध है, यानि जो उसका एक circuit है, wire के थूँ जो board में और जाके fan में add हुआ है, जो वो circuit है, जो switch off है, तो वो circuit क्या है, वो broken है, टुटा हुआ है, जब circuit broken है, टुटा हुआ है, यानि उससे current pass नहीं कर रहा है, जब current pass नहीं कर रहा है, तो fan नहीं चलेगा, fan stop रहेगा, जैसे ही हम लोग switch को on कर देते हैं, यानि circuit जो broken होता है, जो circuit टुटा हुआ है, वो circuit क्या होगा है, complete होगा, जब वो circuit complete होगे, तो fan तुरंत on हो जाएगा, fan तुरंत रन करने लगेगा, तो इसको हम लोग क्या बोले current, if the circuit is broken anywhere, then the current is stop flowing through the circuit, अगर जो, यह क्या है, circuit कहीं से भी broken है, तो जो current pass करेगा, circuit से वो क्या हो जाएगा, वो stop हो जाएगा, current pass नहीं करेगा, या फिर जो current होगा, उसके अंदर वो क्या होगा, जिरो होगा, जिरो current, that means, pass नहीं कर रहा है, हम लोग एजाम्पल लेते हैं, यहां पर हम लोग बैटरी, जहां पर भी यह सिंबॉल आ जाएगा, उसको हम लोग क्या बैटरी, मतलब यह कोई voltage source है, जिसके थ्रूँ यह बल्ब क्या हो रहा है, ग्लो करेगा, जैसे एक हम बैटरी लगा दें, बैटरी के थ्रूँ बल्ब ग्लो करेगा, यहां पर ए है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम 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 तो क्या बूलेंगे यह बैटरी यह बल्व है यह द्यान रखना बैटरी में जहां पर भी ऐसा सिम्पॉल होगा जो बड़ा होगा वह वह पॉजिटिव होगा जो फोटा होगा वह क्या होगा नेडीव होगा तो करेंड का फ्लो कंप एसे होता positive to negative तो current का direction मैंने दिया है कि ये positive से चलेगा और किधर को आएगा negative को आएगा तो current का direction मैंने positive से negative दे दिया और अब ये चीज़ देखेंगे कि यहाँ पे एक switch लगा हुआ अगर जो key जो है key या बोले या switch बोले अगर ये on है तो bulb जो होगा बल्ब क्या करेगा ये glow करेगा अगर key on है तो bulb glow करेगा जब bulb glow करेगा key on है ये एक क्या है complete circuit है circuit कहीं से भी तुटा हुआ नहीं है circuit कहीं से भी broken नहीं है और यहाँ पे emitter का का काम क्या होगा कि इस circuit के थूँ कितना current pass कर रहा है यहाँ पे emitter में हम लोग display करके देख सकते है कितना emper का current pass कर रहा है जब यहाँ पे key यानि switch जब on है तो bulb glow कर रहा है switch off होगा तो bulb glow नहीं करेगा bulb बुचा हुआ होगा bulb glow नहीं करेगा और circuit जो होगा वो circuit क्या होगा तुटा हुआ होगा मतलब बीच में से circuit क्या होगा broken होगा circuit broken होगा यानि कि वो circuit उससे क्या कर रहा है current pass नहीं कर रहा है अब इसका types देखेंगे तो type इसका होता है दो type का एक होगा open circuit दूसरा होगा close circuit open circuit इसको जैसे हम simple ही example ले ले लेते हैं circuit टूटा हुआ है current pass नहीं कर रहा bulb blow नहीं कर रहा fan नहीं run कर रहा तब वो circuit क्या है open तो देखेंगे open circuit an open circuit is a circuit in which there is no current flow और there is zero current open circuit उसको बोलेंगे हम जैसे switch on ही नहीं करेंगे हम इसी circuit में समझ रहा है जैसे ये switch on की जो है की अगर जो off होगा इससे current pass नहीं करेगा जब current pass ही नहीं करेगा तो ammeter पे show क्या होगा कुछ नहीं zero ammeter पे show नहीं होगा that means ये क्या है open circuit open circuit an open circuit is a circuit in which there is no current flow जिसमें current flow नहीं होता है या फिल जिसमें zero current होता है zero current का मतलब क्या है current flow नहीं होता है it is called no load circuit इसको हम no load circuit भी बोलते हैं no load circuit क्यों बोलेंगे क्योंकि जो वो circuit है अगर वो open है तो उसके उपर कोई भी load नहीं है कोई भी load नहीं है इसका मतलब हम यह बोलेंगे कि जैसे यह circuit है यह circuit अगर जो open है कि यहाँ पर अगर जो off है तो इसको लोड बोल नहीं करेगा जब गलोड नहीं करेगा जब बल्प गलोड नहीं करेगा यानि करेंट कह है जिरो है सारा स्शुच ऑफ है तो मिटर अंदर रेडिंग जो होगा वो आगे जाएगा नहीं जाएगा यानि कि मेंटर के उपर कोई भी लोड नहीं है उसको हम जो क्या बोलेंगे नो लोड बोलेंगे तो जैसे ही open the backend का कि अगर्शेगा है जो कि रेड करेंगे कि इस अंतर्प्शन के शक्रीट मूस सब्सक्राइब कार्वी है सब्सक्राइब दर लेंगे यसमें कोई बहुत बिंट्रूर च्रुंप नहीं है कोई circuit में कोई भी default दिन है जिससे circuit क्या है broken है या फिर current pass नहीं करता है तो इसमें हम लोग यह चीज देखेंगे कि जो closed circuit है closed circuit a circuit without interruption providing इसमें कोई भी interruption कोई भी through t नहीं है कोई भी इसमें default नहीं है तो एक continuous path through which a current can flow यह continuous path है जिसके through current क्या हो रहा है flow हो रहा है और जब current flow हो रहा है तो यहाँ पर bulb भी glow करेगा ammeter यहाँ पर लेडिंग भी show होगा कितना current flow कर रहा है switch क्या है switch जो है closed circuit में switch क्या होता है वो ओन होता है यहाँ पर switch जो होगा वो और इसको तो हम भी से रिपर्चेंट करेंगे यानि voltage है तो voltage को भी से रिपर्चेंट करते हैं आगे इसको पड़ेंगे आप positive से negative current का flow कर रहा है बल्ब जो होगा वो क्या करेगा वो glow करेगा तो अगर जो हम यहाँ पे देखेंगे open circuit जो होता है यह open circuit है तो इसमें current जो होगा वो क्या होगा जीरो होगा क्योंकि जब यह switch on ही नहीं है switch off है तो current इससे पास नहीं करेगा यानि current जब जीरो होगा तो इसका जो voltage होगा जो मतलब इसमें यह battery जो है जब उसको हम switch को on नहीं करेंगे यानि switch off है तो circuit क्या broken है यानि open है circuit open है तो current उसके थ्रू जो bulb glow नहीं करेगा current जो flow होगा वो जीरो होगा और जो battery का capacity होगा वो capacity क्या होगा maximum होगा इसके अंदर हम लोग देखेंगे तो यहां पर voltage क्या होता है जीरो होता है दोनों एक दूसरे के और i क्या होता है current जो होता है वो maximum होता है यह ज्याद रखना open circuit में i zero होता है voltage maximum होता है closed circuit में इसका just opposite होता है यहां पर भी zero होता है और i maximum होता है क्योंकि current इससे flow हो रहा है thank you